Dear students, welcome in math class. Today our new chapter हमारे पास सेकंड पॉलिनोमियल्स। हमारे पास एक्सरसाइज 2.1। सबसे पहले फिर हम इसकी कुछ डेफिनेशंस करेंगे। पॉलिनोमियल्स, जैसे इसके नाम से ही पता है पॉली और नोमियल्स, ये हमारे पास मिलकर बना है टू वर्ड से, यानी poly plus nomials. Poly means होता है मैनी और नोमियल्स मीन्स होता है टर्म, यानी नाम से ही पता है कि मैनी टर्म्स, जिसके अंदर बहुत सारी टर्म्स होती हैं उसको बोलते हैं हम पॉलिनोमियल्स। लेकिन इसकी डेफिनेशन कैसे राइट करेंगे? An algebraic expressions of reals numbers की whose degree is whole numbers, यानी एक कॉम्बिनेशन होता है रियल्स नंबर्स का विद एल्जेब्रिक होती है। इसमें वर्ड्स आए हैं, इसकी जो डेफिनेशन है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस क्या होती है हमारे पास? हमारे पास अलजेब्रा यानी हमारे पास कांस्टेंट का और रियल्स नंबर का कॉम्बिनेशन। जैसे हमारे पास टू एक्स, इसके अंदर हमारा टू है, ये कांस्टेंट है, और जो एक्स हमारे पास क्या है, वेरिएबल। एक्स क्या है हमारे पास, वेरिएबल है। यानी कॉम्बिनेशन किसका हमारे पास, कांस्टेंट का और वेरिएबल का, उसको बोलते हैं हम एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस। ये प्लस में, माइनस में, मल्टीप्लाई में, डिवाइड में कैसे भी हो सकती हैं। कॉम्बिनेशन हमारे पास मैथ के फोर ऑपरेशन है, कोई भी इसके ऊपर अप्लाई हो सकते हैं। ये हमारे पास कांस्टेंट होती है, यानी जो वैल्यू फिक्स है, टू है टू रहेगा, थ्री है तो थ्री रहेगा, ये हमारी कांस्टेंट वैल्यू होती है। वेरिएबल, वेरिएबल मीन्स इनकी वैल्यू चेंज होती रहती है। वैल्यू हमारे पास वेरिएबल की, एक्स की वैल्यू कभी टू है, कभी फोर है, कभी थ्री आ रही है, तो हमारे पास ये वेरिएबल है। वेरी मीन्स चेंज होना। अब दूसरा वर्ड आया रियल्स नंबर का। रियल्स नंबर हमारे पास सभी हैं। रियल्स नंबर टू टाइप्स के होते हैं, रैशनल और इरेशनल। यानी हमारे पास इस, जैसे हमारे पास रूट थ्री एक्स स्क्वेयर, ये हमारे पास, यानी ये हमारे पास क्या आ गई, रियल्स नंबर, ये रैशनल नंबर है, ये रियल्स नंबर के अंदर काउंट होती है। यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस हमारे पास किसकी, रियल्स नंबर की है। यानी हमारे पास जो अलजेब्रा का कॉम्बिनेशन है वो रूट थ्री रूट में भी हो सकता है, minus one by two x इस तरह भी हो सकता है, यानी रियल्स नंबर का कॉम्बिनेशन हमारे पास है। तीसरा वर्ड आया हमारे पास इसके अंदर होल नंबर। होल नंबर यानी इसकी जो डिग्री है वो होल नंबर के अंदर होगी। होल नंबर यानी हमारे पास होल नंबर कौन से होते हैं, zero one two three so on, ये सभी के सभी नंबर होल नंबर्स के अंदर आते हैं। तो हमारे पास यानी डिग्री जो पॉलिनोमियल की डिग्री है वो जीरो ही होगी। अगर जीरो से लेस होगी यानी नेगेटिव नंबर आ गया डिग्री के अंदर तो हमारे पास वो पॉलिनोमियल नहीं होगी। अब तीसरा वर्ड इसके अंदर आया हमारे पास डिग्री।
डिग्री होता है कि जो हमारे पास एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है उसकी जो हाईएस्ट पावर है वो हमारे पास, उसको ही हम डिग्री कहते हैं। जैसे टू एक्स की पावर स्क्वायर प्लस टू। अब हमारे पास जो ये टू है यानी ये जो पावर है, यहाँ पे मैक्सिमम पावर क्या है टू, तो डिग्री हमारे पास इसकी क्या बन गई टू। तो ये हमारे पास डिग्री होती है, यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस का कॉम्बिनेशन होता है जिसकी डिग्री हमारे पास होल नंबर होना चाहिए। यानी जो मैक्सिमम जो पावर है अगर वो जीरो वन टू थ्री में से कुछ भी है तो वो हमारे पास पॉलिनोमियल है, अदरवाइज नो। तो ये हमारे वर्ड्स थे पॉलिनोमियल की, यानी मेन पॉलिनोमियल की पहचान क्या है कि हमारे पास पॉलिनोमियल्स, पॉलीमीन्स मैनी, बहुत सारी इसके अंदर टर्म्स होती हैं और किस कॉम्बिनेशन में होती है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के कॉम्बिनेशन में होती है। और एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का कॉम्बिनेशन किसका होता है, रियल्स नंबर्स का होता है, यानी उसमें रूट वाली क्वेश्चन भी आ सकती है, माइनस वाली भी, प्लस वाली भी, कोई भी वैल्यू उसके अंदर जो कांस्टेंट वैल्यू है वो रियल्स नंबर होते हैं इसके अंदर। और जो वेरिएबल है हमारे पास, वेरिएबल की डिग्री हमारे पास क्या होगी, होल नंबर होगी, तभी वो हमारे पास पॉलिनोमियल कहलाएगी। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसी के ऊपर बेस्ड है, which of the following जो नीचे दी गई क्वेश्चन है उसमें से पॉलिनोमियल कौन सी है और वन वेरिएबल की भी हमने सेल करनी है। अब हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है four x square minus three x plus seven. अब ये पॉलिनोमियल जहाँ इसकी डिग्री क्या है हमारे पास क्या है टू, और टू क्या है इज ए होल नंबर है, तो ये हमारे पास पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल यस। और रीजन क्या है कि हमारे पास जो डिग्री क्या है वो डिग्री क्या है होल नंबर है। जब डिग्री हमारे पास होल नंबर होती है तो वो हमारे पास पॉलिनोमियल होती है ये। और वन वेरिएबल, क्योंकि जो इसमें भी एक्स है यहाँ भी एक्स है, तो ये हमारे पास क्या है वन वेरिएबल, तो ये हमारी वन वेरिएबल है। अब इसी का सेकंड पार्ट देखो, इसी के सेकंड पार्ट में देखो y square plus root two, y यानी जो कांस्टेंट की जो डिग्री है हमारे वेरिएबल की जो डिग्री है हमारे पास क्या है, यहाँ पे डिग्री भी हमारे पास क्या है टू, ये भी हमारे पास क्या है पॉलिनोमियल है और वेरिएबल इसमें सिर्फ y ही है, यानी जिसकी वैल्यू चेंज हो सकती है। वेरिएबल क्या होते हैं, जो इंग्लिश के हमारे पास अल्फ़ाबेट हैं वो सभी के सभी वेरिएबल में काउंट होते हैं कि इनकी वैल्यू चेंज होती है। तो वन वेरिएबल है, ये भी आपकी वन वेरिएबल है और डिग्री हमारे पास टू है, यानी हमारे पास होल नंबर डिग्री है, तो ये भी पॉलिनोमियल है, यस ये भी वन वेरिएबल है। एंड अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है, थर्ड पार्ट इसका।
Root three root t, root का मतलब होता है कि हमारे पास जो टी की पावर है वो क्या है, वन बाय टू, और one by two is rational number, ये हमारे पास होल नंबर नहीं है। तो हमारे पास डिग्री, हमारे पास इसकी जो मैक्सिमम डिग्री है वैसे वन है, लेकिन हमारे पास इसकी जो रूट के अंदर आता है इसकी पावर हमारे पास क्या आ गई, वन बाय टू। टी की पावर क्या है, वन बाय टू। तो वन बाय टू हमारे पास क्या है, रैशनल नंबर, और हमारे पास पावर क्या होनी चाहिए, होल नंबर। तो हमारे पास ये नो, ये हमारे पास पॉलिनोमियल नहीं है क्योंकि degree is a rational number, degree हमारे पास होल नंबर होनी चाहिए। अब हमारे पास y प्लस में टू बाई वाई, अगर हम इसको सही फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, y प्लस में टू और y की पावर माइनस वन, क्योंकि किसी को डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में चेंज करते हैं तो उसकी पावर पे इफेक्ट पड़ता है। यहाँ पे y पॉजिटिव है तो हमारे पास यहाँ y की पावर नेगेटिव होगी। अब हमारे पास ये हमारे पास माइनस वन, इसकी जो पावर है वो माइनस वन में है, माइनस वन है इट मीन्स ये इंटीजर है, तो इंटीजर हमारे पास जो पावर है वो किसी भी पॉलिनोमियल की हमारे पास होल नंबर होनी चाहिए, यानी जीरो से स्टार्ट होनी चाहिए, zero one two three four five में से कुछ भी हो सकता है, लेकिन न नेगेटिव होगी न रैशनल नंबर होगी। तो ये भी हमारे पास क्या हुआ, पॉलिनोमियल नो, ये पॉलिनोमियल ही नहीं है। अब हमारे पास लास्ट पार्ट है, x की पावर टेन, y की पावर थर्टी, t की पावर फिफ्टी, ये हमारे पास सबकी डिग्री होल नंबर है, तो ये पॉलिनोमियल है, लेकिन हमारे पास पॉलिनोमियल है, लेकिन हमारे पास कितने हैं, इसके अंदर वेरिएबल कितने हैं, थ्री वेरिएबल है, थ्री वेरिएबल है, इसके वेरिएबल कितने हैं, थ्री, क्योंकि वन टू थ्री जो अल्फ़ाबेट इंग्लिश के वो इसके अंदर थ्री है, तो हमारे पास इसके वेरिएबल थ्री है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यानी किसी भी की पावर डिग्री होल नंबर हो तो वो पॉलिनोमियल है, अदरवाइज नहीं। Dear students, complete your question first.